नमस्कार, MV Health Tips चैनल में आपका स्वागत है और नाज़दा पक्षी दिखते हैं तो दोस्तों आज मैं आपको कुछ ऐसा बता रही हूँ जिससे आप अपने घर का अन बचा सकते हैं और उन्हें बरबाद होने से भी रोक सकते हैं आएए आम मैं आपको कुछ इस वीडियो में ऐसे दरिये बताती हूँ बासी रोटी खाने के बहुत ज़्यादा फाइदे हैं जी हाँ बासी रोटी खाने के अनेक फाइदे हैं जैसे कि बलड प्रेशर को रखता है कंट्रोल जी हाँ आपको बता दे हम जो बासी रोटी हम फैक देते हैं उसे खाने से बहुत ज़्यादा ही फाइदा होता है ये खासकर उनके लिए होता है जो दिन बर बाग दोड करते रहते हैं और उन्हें high blood pressure की बिमारी होती है ऐसे लोगों को हर रोज सुभा दो गेहूं की रोटी और दूद में मिला कर खाएं तो उनका blood pressure control हो जाता है और अगर आपको BP की problem भी नहीं है तो यह कभी होने भी नहीं देता इसलिए आप हर रोज बासी रोटी जरूर खाएं और स्वस्त रहें ऐसे डिटी और शुगर को रखता है control अगर आप सुभा कुछ न कुछ खा लेते हैं और फिर बजार निकलते हैं तो आपको gas बनने लगती है अगर आप यही घर से निकलने से पहरे सुभा सुभा अगर दो बासी रोटी के साथ दूद का सेवन करें तो आपको gas की problem नहीं होगी इस acidity से ही आपको तनाव और शुगर जैसी बिमारियों का सामना करना पड़ता है इसलिए जो लोग बासी रोटी का दूद के साथ सेवन करते हैं और बहार निकलते हैं तो उनको ऐसी बिमारी को सामना नहीं करना पड़ता इसलिए मैं आपको सला देती हूँ दोस्तो बासी रोटी जरूर खानी चाहिए जिससे आपको शुगर को भी कंट्रोल लगने में मदद करेगा पेट की प्रॉब्लम से भी छुटकारा दिलाती है बासी रोटी इतना ही नहीं जिनने पेट से समन्दित कोई भी समस्या है और वहें घर में अगर दूद और बासी रोटी का सेवन करें और उन्हें पेट भरके खाए तो यह समस्या ठीक हो जाएगी शरीर के तापमान को भी रखता है सही जिनने हाई प्लड प्रेशर की समस्या है वो अगर रोज सुबा ठंडे दूद के साथ दो रोटी का सेवन करें तो उनका तापमान सही रहने लगेगा इसके लावा जादा गर्मी के मौसम में भी आप इसका सेवन करने से शरीर का तापमान सही रहता है तो दोस्तो बासी रात की रोटी को फैगने से अच्छा उसे अशदी की तरह यूज करें और दोस्तो आप मेरे चैनल को सिस्क्राइब करना ना भूले जिससे मैं आपके ल हूँ